नमस्कार। कल मैंने रायबरेली की अपनी पोस्टिंग की अंतिम अंतिम पार्ट यानी जो लास्ट क्राइम हुआ था उसके बारे में आपको बताया था और ये भी बताया था कि इसके बाद मेरी पोस्टिंग एसएसपी सहारनपुर के रूप में हो गई थी और मैं रायबरेली से सहारनपुर आ गया था। <clears throat> ये वाक़या 8 जून 2014 को मेरी पोस्टिंग हुई, मतलब मैं ट्रांसफ़र हुआ रायबरेली से सहारनपुर के लिए और 9 जून 2014 को मैं सहारनपुर आ गया। रायबरेली एक कोने में और सहारनपुर दूसरे कोने में। <clears throat> आते ही कुछ दिन बाद कांवड़ शुरू होने वाला था। कांवड़ की तैयारियां शुरू हो गईं। कांवड़ एक बहुत सावन का बहुत बड़ा त्यौहार है पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लिए। कांवड़ की व्यवस्था को आप इस तरह से समझें कि हरिद्वार में श्रद्धालु गंगा नहाते हैं, गंगा जल लेते हैं और अपने अपने निवास स्थान के शिवालयों में शिवलिंग पे वो गंगा जल चढ़ाते हैं। <clears throat> आपको जान के हैरानी होगी कि वहाँ पर राजस्थान, रिमोट मध्य प्रदेश और हरियाणा, पंजाब, इन सब जगह से लोग आते हैं और हरिद्वार में नहाकर गंगा जल लेके और चल जा, चल, चलने लगते हैं अपने अपने शिवालयों के लिए। ये इतना पुराना ट्रेडिशन है कि जो जहाँ से चलता है उसे पता है कि हम पैदल जाएंगे तो कितने दिन में पहुँचेंगे, जल लेके वहाँ से चलेंगे तो हम कब शिवरात्रि के दिन अपने शिवालय में पहुँचकर जलाभिषेक करेंगे। <clears throat> भीड़ इतनी ज़्यादा होती है कि रास्ते ब्लॉक कर दिए जाते हैं। मेरठ दिल्ली हाईवे ब्लॉक हो जाता है, गंगानगर सहारनपुर हाईवे ब्लॉक हो जाता है, हरियाणा के सभी मेन रूट ब्लॉक हो जाते हैं, मुजफ्फरनगर शामली रूट ब्लॉक हो जाता है। तमाम डाइवर्जन दिए जाते हैं दूसरे वाहनों को जाने के लिए। <clears throat> जैसे राजस्थान में कमोबेश कुल अपने घर से चलने और वापस अपने शिवालयों तक पहुंचने के लिए समय 28 दिन, 26 से 28 दिन का होता है जब ये लोग पैदल चलते हैं। जत्थे के जत्थे अपने यहाँ से निकलते हैं।
कंधे पर लकड़ी के एक पट्टी पर दोनों किनारे उसको खूब सजावट करते हैं फूलों से, प्लास्टिक के फूलों से, और उसमें दोनों में गंगा जल के जिस बर्तन में उन्हें गंगा जल लेना होता है। कुछ लोग स्टील के किसी बर्तन में गंगा जल ले आते हैं, उनको संभाल के उस पर रखते हैं और कंधे पर उसे वापस ले जाते हैं। कुछ प्लास्टिक की जो छोटे छोटे केन होते हैं उसमें वो गंगा जल लेके चलते हैं। कुछ दिनों में ये और इम्प्रोवाइज्ड हो गया, क्योंकि इसे ले के चलना, एक इसमें रिस्ट्रिक्शन होता है कि जब आप गंगा जी से गंगा जल लेके अपने शिवालयों तक जाएंगे तो वो कांवड़ कांवड़ यानी वो कंधे पे रखी हुई वो बांस की लचकदार पट्टी जो चलते समय थोड़ा लचके ताकि आपके कंधे पर वो चोट न पहुंचाए, तो उसकी उसके दोनों तरफ रख रखने में उसको आप ज़मीन पे नहीं रख सकते। तो जगह जगह जो बड़े बड़े शामियाने लगा के श्रद्धालु लोग, जो तमाम कांवड़ कमेटियां बनी हुई हैं, वो बाहर बांस के बल्लियों पर रैक बनाते हैं जिस पे कांवड़िए अपने उस कांवड़ को उस पर रख देते हैं और फिर थोड़ा विश्राम कर लेते हैं और तब फिर आगे बढ़ते हैं। <clears throat> रास्ते भर खाने की, नाश्ते की, पेयजल की हर तरह की सुविधा उनको दी जाती है। पूरा प्रशासन सहारनपुर से लेकर और दिल्ली के सीमा तक उस समय में कांवड़ियों की आवाभगत में लगा रहता है। चूँकि संख्या इनकी ज़्यादा होती है, ज़रा सी समस्या होने पर ये रस रास्ते को जाम कर देते हैं। बहुत ढेर सारा उपद्रव होता है, तमाम गाड़ियों के शीशे तोड़े जाते हैं। ये ऐसी पूर्व में जो घटनाएं हुई हैं उन्हीं को इस संबंध में जब मीटिंग होती थी तो उनको कोट किया जाता था कि 2011 में ऐसा हुआ, 2013 में ऐसा हुआ, और अगर इसको इस तरह से रोकना है तो इस साल उसकी क्या व्यवस्था की जाए। <clears throat> सहारनपुर में भी कई राउंड की मीटिंग हुई और एक मीटिंग होती है इंटर स्टेट कोऑर्डिनेशन मीटिंग, जिसमें हरियाणा, दिल्ली, उत्तरांचल, उत्तर प्रदेश और राजस्थान के अधिकारी भाग लेते हैं। अनुरोध सबसे यही होता है कि जब आपके यहाँ से लोग चलें, आपके प्रदेश की सीमा को पार करें हरिद्वार चलने के लिए, तो उनकी संख्या ज़रूर बता दी जाए कंट्रोल रूम को, चाहे वो हरिद्वार कंट्रोल रूम को बता दें या सहारनपुर, मेरठ, ये दो बड़े कंट्रोल रूम बनते हैं, इनको बता दें, ताकि हमें अंदाज़ा हो कि ये किस समय तक हरिद्वार के घाट पर पहुंचेंगे और कितने लोग होंगे और कैसे, किस मोड से, किस तरह से उनको आना है। पहले ये पैदल वाली कांवड़ चलती है, बिल्कुल लगातार पैदल चलते हैं, पैरों में छाले पड़ जाते हैं, ब्लीडिंग होने लगती है, छोटे बच्चे, बड़े बच्चे।
अब थोड़ा इम्प्रोवाइज़ किया है इन कांवड़ियों ने, अब वो एक जैकेट पहनते हैं शरीर पर, क्योंकि उसे ले के चलना फिर उसके बाद उसका भार गिर न जाए। वो एक जैकेट लेके चलते हैं। जैकेट में हुक्स बने होते हैं, एक रिबन में बंधे हुए हुक्स होते हैं, उसमें वो गंगा जल की छोटी छोटी प्लास्टिक की जो पीपिया होती है, जो जो जरीकन होता है, बहुत छोटा, पाँच लीटर का, चार लीटर का, दो लीटर का, उसको उसमें बांध लेते हैं और दोनों हाथ उनके फ्री होते हैं, आराम से चलते हुए चले जाते हैं। लेकिन फिर भी बहुत लंबा सफ़र होता है, सफ़र में आने जाने में ज़रूर उनको तकलीफ़ होती है। <clears throat> दूसरा जो दूसरा जो उसका मोड है उसको डाक कांवड़ कहते हैं। यानी एक ट्रक पे, मिनी बस पे, टीसीएम पे, टीसीएम टोयोटा पे उस गांव के उस जत्थे के बीस लोग सवार हो जाते हैं। उसमें खाने का सामान, उसमें खाना बनाने का सामान, लेटने का सामान, ये सब उसमें लगा होता है। बड़े बड़े हॉर्न लगे होते हैं और जो डांस करने के लिए जो बहुत बड़े बड़े बॉक्सेस होते हैं, साउंड बॉक्सेस, वो लगे होते हैं। वहाँ से वो चलते हैं और एक आदमी कांवड़ लेके दौड़ता हुआ जाता है, गाड़ी उसके आगे आगे चलती है। एक फ़िक्स दूरी पर वो रुक जाता है और गाड़ी पर बैठा हुआ, उस ट्रक पर बैठा हुआ दूसरा आदमी उस कांवड़ को हाथ में ले लेता है और बहुत तेज़ी से दौड़ते हुए जाते हैं, क्योंकि अगर आप पैदल चलेंगे तो आप दिल्ली पहुंचते पहुंचते, हरियाणा के किसी शहर में यमुनानगर पहुंचते पहुंचते और राजस्थान पहुंचते पहुंचते आपकी एनर्जी इतनी कम हो जाएगी कि दस कदम चलना मुश्किल होगा और ये दूरी इतनी लंबी होती है। तो डाक कांवड़ को इस तरह कहते हैं कि वो भागेंगे, जैसे चालीस की संख्या है और एक आदमी दौड़ के आके बैठ गया और जब चालीस आदमी पूरे एग्जॉस्ट हो जाएंगे तब फिर उसका नंबर आएगा एक घंटे बाद, तब तक वो आराम कर लेता है और गाड़ी चलती है। तो ये लगभग आधे से भी कम समय में अपने स्थान पर पहुंच जाते हैं। लेकिन पिछले पाँच सालों में एक और नई लेटेस्ट तरकीब आई है कि मोटरसाइकिल से चलते हैं, बहुत बड़ी संख्या में मोटरसाइकिल, और पूरी लगभग दिल्ली का इलाका, उधर हरियाणा का इलाका मोटरसाइकिलों से लड़के निकलते हैं, परिवार के साथ भी निकलते हैं और तेज़ी से भगाते हुए उसको ले जाते हैं हरिद्वार। वहाँ पार्किंग की बड़ी दिक्कत होने लगी है, पार्किंग में वहाँ पार्क करते हैं, जल्दी से नहाते हैं, जल लेते हैं और मोटरसाइकिल से भागते हैं। इस तरह से वो एक दिन में या मैक्सिमम दो दिन में अपने गंतव्य से चलकर गंगा जल लेकर अपने गंतव्य पर पहुंच जाते हैं।
ये बताया जाता है कि कांवड़ शुरू होने और समाप्त होने तक करीब करीब पचास लाख, साठ लाख और एक एक करोड़ तक की ये फुटफॉल वहाँ पर, यानी ये संख्या हो जाती है जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में सड़कों पर दिखाई पड़ती है। कानून व्यवस्था के लिए बहुत ही विकट समस्या होती है। ट्रैफिक डाइवर्जन के लिए बहुत समस्या होती है, बहुत बड़ी समस्या होती है। मेडिकल एड देना बहुत गंभीर काम है, क्योंकि किस रास्ते से वो जाएंगे उसका भरोसा नहीं, जहाँ कोई अल्टरनेटिव नहीं है, जैसे मेरठ दिल्ली रोड पे कोई अल्टरनेटिव नहीं है। अब एक नया अल्टरनेटिव बनाया गया है, उससे थोड़ा हटा के नहर की पटरी पर एक पक्की रोड बनाई गई है। अब थोड़ा सा ये डाइवर्जन, वरना उस उस ज़माने में जब मैं सहारनपुर में था, बिल्कुल सट के लोग चलते थे और एक तरफ बंद करके एक तरफ मोटरसाइकिलों के लिए और बड़े वाहनों के लिए, एक तरफ सिर्फ पैदल सड़क के एक साइड में और एक तरफ सिर्फ और सिर्फ वाहन अलाउ किए जाते थे इस लंबे सफ़र के लिए। कांवड़ियों की संख्या उस दिन सबसे कम होती थी जिस दिन महाशिवरात्रि होती थी, क्योंकि महाशिवरात्रि में भी शाम से पहले उनको जल चढ़ाना होता है। कुछ कुछ रात में भी चलते थे जो बहुत जल्दी में थे या देर किसी वजह से देर हो गई थी उनको पहुंचने में, लेकिन रात में बारह बजे के बाद फिर जल ले जाने का और पहुंचाने का कोई औचित्य नहीं हो जाता। तो अंतिम कांवड़िया रात में बारह बजे के आसपास सहारनपुर की सड़कों से निकल जाते थे। <clears throat> ऐसा वहाँ मीटिंग्स में बताया गया। ये पूरा जो पंद्रह बीस दिन का पूरा ये त्यौहार होता है, उस पूरे त्यौहार में पूरी पुलिस, पूरे रेंज की पुलिस सड़कों पर होती है। दो शिफ्टों में इनकी ड्यूटियाँ लगती हैं, कोई भी थाने पर नहीं बसता है। इसमें लॉ एंड ऑर्डर को बचाने के लिए तमाम तरीके भी अपनाए जाते हैं। इनको जो कांवड़िया होता है इनको भोला कहते हैं और जो महिला कांवड़ियाँ होंगी, बच्चियाँ होंगी, उनको भोली कहते हैं। एक दूसरे का अभिवादन करते हैं, चिल्लाते हैं, नारे लगाते हैं, डीजे पर डांस करते हैं। इस तरह से करते हुए वो अपने गंतव्य से अपने गंतव्य तक जाते हैं। थानों पर पुलिस वालों को कांवड़ियों के वेश में, महिला कांस्टेबल्स को गोली यानी उन कांवड़ियों के वेश में चार चार पाँच पाँच रेडीमेड रखा जाता है, क्योंकि जो ग्रुप है वो दस का ग्रुप होगा, बीस का ग्रुप होगा। अगर किसी की कांवड़ टूट गई है किसी की गलती से, पुलिस की गलती से या किसी आने जाने वाले वाहन की गलती से, किसी मोटरसाइकिल वाले की गलती से, तो वो खड़ा हो जाता है क्योंकि उसकी मेहनत बेकार हो जाती है। तो उस समय जो पास हो रहे हैं लोग वो पूछते हैं क्या हुआ, क्या हुआ, उनका साहब इसने हमारी कांवड़ गिरा दी, दूषित कर दी, खंडित कर दी। तो भीड़ इकट्ठा हो जाती है और फिर वायलेंस जैसा हो जाता है। तो इस समस्या से निपटने के लिए पुलिस जो है वो अपना भोला भोली अपने महिला कांस्टेबल्स को वही गेरुआ वस्त्र रामनामी दुपट्टा उड़ा के और उसी तरह से पुरुष कांस्टेबल्स को रखते थे कि इन केस अगर ऐसा कुछ होता है, किसी को चोट लग जाती है तो उस भीड़ में पुलिस वाले भी चले जाएं और कोशिश करें कि ये आगे ना फैले, कुछ उनको झूठा बता के, कुछ सच्चा बता के वहाँ से उनको रवाना कर देते हैं। ये लॉ एंड ऑर्डर की अपनी तकनीक होती है, अपनी टेक्निक होती है कि किसी भी अटेंशन को डाइवर्ट करने के लिए ऐसा हमेशा किया जाता रहा है और हमें हमारे ख्याल से हमेशा किया जाता रहेगा। ये ठीक उसी तरह से है जैसे किसी बड़ी वीआईपी मीटिंग में पुलिस वालों का बहुत ज़्यादा दिखाई देना कोई भी पॉलिटिकल लीडर पसंद नहीं करता। ज़्यादा भीड़ है लेकिन भीड़ में वीआईपी की भी सुरक्षा करनी है और ये भी देखना है कि भीड़ में कोई उत्पात न करे। तो उसमें सादी सादी ड्रेस में और कभी-कभी उन्हीं उस पॉलिटिकल पार्टी के लोग जिस वेशभूषा में हैं, सिपाहियों को सादे में इंटेलिजेंस गैदर करने के लिए या किसी खुराफात को रोकने के लिए उसी भीड़ में भेज दिया जाता है। इनकी संख्या भी बहुत ज़्यादा होती है। सौ दो सौ सिपाही सादे में वहाँ ड्यूटियों पे लगाए जाते हैं कि ताकि कोई बाहरी व्यक्ति बल्ली को फांद के वीआईपी तक न पहुँच जाए, कोई बाहरी व्यक्ति किसी शस्त्र के साथ न पहुँच जाए। जो सादे में व्यक्ति है वो देखता रहता है उसको, और अगर वर्दी में वो आदमी हो उसको रोकने की कोशिश करे तो बाकी भीड़ रिएक्ट करने लगती है। सादे में दूर से ये लगता है कि साहब कोई दो लोग हैं जो आपस में लड़ रहे हैं, चुपचाप उनको वहाँ से हटा दिया जाता है और जो भी कार्यक्रम है या सभा है वो निर्बाध निर्बाध गति से चलती रहती है। इतना सब हुआ और 26 जुलाई को महाशिवरात्रि थी, 26 जुलाई 2014 को महाशिवरात्रि थी और 25 बटे छब्बीस की रात में हम लोग सब कुतुब शेर चौराहा, वहाँ का ऐसा चौराहा है जहाँ बिल्कुल कॉर्नर पे थाना है और वही रोड है जो हरियाणा को कांवड़ियों को ले जाती है। हरियाणा से बहुत बड़ी संख्या में कांवड़िए आते हैं। वहाँ बैठने से एक काम ये हो जाता है कि वहाँ से अंदाज़ लगता है भीड़ का दबाव किधर है। दूसरा, वो सबसे बड़ा क्रॉसिंग का जंक्शन है पुराने शहर और नए शहर के बीच में, या रेलवे स्टेशन और पुराने शहर के बीच में। तो कांवड़ियों को रोक के लोगों को पार कराना ये भी बहुत कठिन काम है। कांवड़ियों को अगर आप किसी कारण से रोकिए तो मानते नहीं, वो कहते नहीं साहब हमें जाना है। उनका टाइम कैलकुलेटेड होता है और अगर आप जिद्द करेंगे तो वो उपद्रव करेंगे। ये ऐसी बहुत ही सामान्य धारणा है। तो वहाँ सब लोग बैठे हुए थे।
बारह बजते बजते अंतिम कांवड़िया जैसा होता है, एक दो कहीं दिखाई पड़े। ये हुआ कि अभी त्यौहार सकुशल समाप्त समाप्त हो गया, संपन्न हो गया। अपनी अपनी जगह से लोगों ने अपनी रिपोर्टिंग कर दी कि साहब अब कोई भी कांवड़िया सड़क पर शेष नहीं है। तो पंद्रह दिन की उस थकान, पंद्रह दिन की उस मेहनत के बाद ज़्यादातर लोग जो बाहर से आए थे वो भी चले गए और जो जनपद पुलिस के थे वो भी धीरे धीरे अपने बैरकों को वापस लौट आए। संध्या तिवारी मैडम हमारी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थी, मैं एसएसपी था, मेरा एसपी सिटी था वैभव कृष्ण और तमाम और अधिकारी थे, सब लोग अपने अपने घर को चले गए। मैं आपको बताऊंगा कि सिर्फ एक अफवाह ने कैसे फ़िज़ा बिगाड़ी सहारनपुर की और कैसे देखते देखते है बहुत बड़ा दंगा वहाँ पर हो गया मुस्लिम मुस्लिम कम्युनिटी और सिख कम्युनिटी के बीच में, और इसके बहुत ख़राब परिणाम होते अगर इसे समय से कंट्रोल न किया जाता। करीब साढ़े तीन पौने चार बज रहे होंगे। हम लोग बहुत ही थकावट के बाद, वो भी आप जब पैदल चल रहे हों, भीड़ को डील कर रहे हों, बहुत थके होने के बाद बिस्तर मिलने पर नींद लाजमी है, सोना भी लाजमी है। हम लोग सोए और करीब साढ़े तीन पौने चार बजे के आसपास कंट्रोल रूम ने फ़ोन करके जगाया। बार बार फ़ोन करने किया, नहीं उठे तो फिर बाहर जो टेलीफोन ड्यूटी चौबीस घंटे जो रहते हैं उनको बताया गया और भीतर सूचना की गई। उठे, कंट्रोल रूम की बात को सुना। कंट्रोल रूम ने कहा साहब वहाँ कुतुब शेर चौराहे पर काफ़ी भीड़ जमा हो गई है और कुछ लोग वहाँ पर रास्ते को जाम करने की कोशिश कर रहे हैं। मेरे दिमाग में आया कि लगता है कोई कांवड़िया भूला भटका उधर से निकला होगा और कोई ऐसी बात हुई होगी कि वहाँ पर कोई तनाव हो गया होगा। मैंने पूछा मौके पर कौन है? उन्होंने कहा साहब मौके पर सीओ साहब हैं, इंस्पेक्टर साहब पहुँच गए हैं और थानों की फोर्स बुलाई जा रही है। दस मिनट बाद उसने बताया कि एसपी सिटी साहब भी आ गए हैं। मैंने एसपी सिटी को फ़ोन मिलाया, क्या बात है? उसने कहा साहब पता नहीं कोई अफवाह ऐसी उड़ा दी लोगों ने कि जहाँ पर गुरुद्वारा है, गुरुद्वारा कैंपस में किसी मस्जिद के गिराए जाने की बात ये लोग कह रहे हैं, भीड़ बढ़ती जा रही है। फिर लोकल जो मुस्लिम लीडर्स थे उनको बुलाया गया, लगभग सारे के सारे लोग आ गए। लोगों ने भीड़ को समझाने की कोशिश की लेकिन भीड़ कुछ सुनने को तैयार नहीं थी। महीना रमज़ान का था, ईद से सिर्फ चार या पाँच दिन पहले की बात थी। सुबह सहरी के वक्त उठते हैं लोग तीन चार बजे और सहरी करने के बाद सभी लोग जगते हैं और उस अफवाह ने बिल्कुल ऐसा, मतलब इंटरनेट भी इतना तेज़ काम नहीं करेगा जितना तेज़ उस दिन उस अफवाह ने काम किया था।
संध्या तिवारी मैडम को मैंने जगाने की कोशिश की। नेचुरल है, महिला थी, वो भी सो ही गई होंगी। <clears throat> थोड़ी देर में उनके यहाँ भी उनके जो अर्दली होते हैं और जो घर में घरेलू <clears throat> सरकारी कर्मचारी होते हैं, उन्होंने सूचना दी कि एसएसपी बात करना चाहते हैं। मैंने उनको बताया कि इस इस तरह से वहाँ थोड़ी सी कम्युनल प्रॉब्लम जैसी लग रही है। उन्होंने पूछा सब पूरी बात, मैंने कहा अभी तक प्राइमरी बात इतनी पता लगी है और हमें लगता है कि हम लोगों को चलना पड़ेगा। उन्होंने कहा अच्छा मैं एडीएम को भेजती हूँ, मैं भी पता कर लूँ, हो सकता है इन लोगों से। तब तक एसपी सिटी ने फ़ोन करके वैभव कृष्णा ने बताया कि अब बात सर थोड़ी सी बन गई है, कुछ एक डेलीगेशन को लेके हम उस कैंपस में ले जाते हैं जहाँ ये लोग किसी मस्जिद का टूटना बता रहे हैं और वहाँ जाके इन्हें दिखा देते हैं, ऐसा लगता है कि बात ठीक हो जाएगी। तब तक ये बात करते करते करीब साढ़े चार पौने पाँच बज गए। गर्मी का दिन था, जून का महीना था, सॉरी जुलाई का महीना था, तो सवेरा थोड़ा जल्दी हो जाता है। तब तक अचानक ये खबर आई कि साहब पत्थरबाजी शुरू हो गई। मैं तैयार हो गया था तब तक। मैं सीधे वहाँ से रास्ते में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का घर पड़ता है उनके यहाँ गया। वो भी बेचारी तुरंत तत्काल जैसी थी वैसे ही जल्दी हम लोग वहाँ पहुँचे तो बहुत भारी मजमा लगा हुआ था। यंगस्टर्स थे एक कम्युनिटी के और वो किसी की बात सुनने को, जो जितने भी कम्युनिटी के मुस्लिम लीडर, बड़े लीडर वहाँ के थे, उन सबको उन्होंने टॉन्ट करके या धक्का दे के या उनको बेइज्जत करके वहाँ से भगा दिया, क्योंकि तब तक कंट्रोल के बाहर हो चुकी थी भीड़। किसी के भी पॉलिटिकल कंट्रोल में, किसी नेता के कंट्रोल में वो भीड़ नहीं थी। यंगस्टर्स के पास वो बात आ गई थी। हम लोग जब वहाँ पहुँचे तो पत्थरबाजी शुरू हो गई थी। फोर्स हमारी बाकी जनपद के सभी थानों की आ गई थी। हमारे पास जो पीएसी कांवड़ के लिए मिलती है तीन चार कंपनी, वो भी बैरक में चली गई थी और पूरी ड्यूटी करके बारह बजे गए थे। उनको तीन चार बजे बुलाने में उनके साथ भी वही दिक्कत थी, उनको आने में थोड़ी देर हुई। इस बीच में पत्थरबाजी अपने बिल्कुल जिसको कहते हैं चरम पर पहुंच गई। हम लोग इसके पहले कि मौके तक पहुंच पाते, भीड़ को हटाते हटाते किसी तरह से, इसी बीच में एसपी सिटी का फ़ोन आया कि साहब और फोर्स भेजिए, पत्थरबाजी करते करते इन लोगों ने फोर्स को घेर लिया है। ऐसा लगा कि वो घबराहट में वैभव फ़ोन कर रहा है। खैर वहाँ से हम लोग किसी तरह से हल्का बल प्रयोग करके रास्ता बना के उसके पास तक पहुँचे।
और वहाँ देखा हम लोगों ने कि वहाँ तब तक फायर की आवाज़ आने लगी थी। खैर, जो फोर्स हम लोगों के साथ थी, हमारे और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के साथ चलती है जो फोर्स, वो भी इकट्ठा की, थोड़ी सी एसपी सिटी के पास थी, पर्याप्त फोर्स हो गई। थोड़ा सा लाठी चार्ज करके करके उस भीड़ को उस गली के बाहर निकाला गया। हुआ ये था कि भीड़ एक तरफ से उधर मंडी की तरफ से, पुराने शहर की तरफ से आ रही थी और वो कोशिश कर रही थी गुरुद्वारे के पास तक जाने की। इस बीच में जब पत्थरबाजी शुरू हुई और कुछ फायरिंग की आवाज़ आई तो गुरुद्वारे के आसपास रहने वाले सिख भी सब इकट्ठा हो गए। उन्होंने भी उस रास्ते को ब्लॉक कर दिया और वो इंतज़ाम किया कि अगर पुलिस फेल होती है और ये लोग यहाँ तक पहुँच जाते हैं तो हम इनको कैसे रोकेंगे। बहुत ही तनावपूर्ण, बहुत ही तनावपूर्ण सिचुएशन हो गई। इसी बीच में हम लोग उस गली में इन दोनों के टकराव को रोकने की कोशिश कर रहे थे और साथ ही साथ डीजीपी कंट्रोल को ये भी बता रहे थे कि फोर्स की अतिरिक्त आवश्यकता है, तत्काल भेजी जाए। <clears throat> और कुछ समझ में नहीं आ रहा था। अगल बगल से फोर्स इसलिए नहीं मिलनी थी कि सभी लोग पूरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में शाम को कांवड़ का मेला ख़त्म होने पर या कांवड़ की यात्रा कांवड़ियों की ख़त्म होने पे अपने अपने घर जा चुके थे। कमोबेश यही हालत चूँकि सबकी थी, हम जानते थे कि हम, हमको अगर वहाँ से फोर्स देंगे भी तो वो दस घंटे आठ घंटे से पहले नहीं आ पाएगी। कितनी भी तेज़ी करेंगे, किसी को उठाना, तैयार करना और फिर चल देना, और ऐसी ऐसी फोर्स को जो पिछले बीस दिनों से सड़क पर रही हो और लगातार सड़क पर रही हो, इसमें किसी को संशय नहीं होना चाहिए। उस बीच में कोई भी फोर्स का आदमी सिवाय इसके जिसकी तबीयत ख़राब है, कोई भी अपने घर पे या थाने पर नहीं बैठता, सब सड़कों पर होते हैं किसी न किसी ड्यूटी के बहाने। <clears throat> फोर्स के लिए डिमांड की गई और इसी बीच में आगजनी शुरू हो गई। वहाँ पर कुतुब शेर में फर्नीचर की और ऑटो सेक्टर की बहुत सी दुकानें एक लाइन से हैं, क्योंकि वो देहरादून से लेके और अम्बाला तक का मेन रोड है, अम्बाला रोड उसको कहते ही हैं, और गाड़ियों से संबंधित तमाम कल पुर्जों की और जो उससे टायर ट्यूब की और इलेक्ट्रॉनिक्स जिनमें टीवी और फ्रिज और ये सब आइटम्स थे, एसी, उनकी बहुत बड़ी बड़ी दुकानें थी और ये इस्टेब्लिशमेंट सिखों का था। थोड़ी देर में ये देखा गया, हम लोग एक तरफ की भीड़ को किसी तरह हटाते थे। हम लोगों का प्राइमरी कंसर्न ये था कि अगर भीड़ गुरुद्वारे की तरफ बढ़ी तो अनर्थ हो जाएगा, फिर बहुत दिक्कत होगी और फिर जान बचानी मुश्किल होगी और आबरू बचानी मुश्किल होगी पुलिस को। तो ज़्यादा फोर्स कंसंट्रेट करके उस भीड़ को वहाँ रोकने का प्रयास किया जा रहा था। इस बीच में जो यंगस्टर्स थे वो घुस गए उन दुकानों में और शटर तोड़ के वो सामान वहाँ से ले जाने लगे और सामान ले जाने के बाद उसमें आगजनी, आग लगाना शुरू किया।
चारों तरफ जो आगजनी हो रही थी वो वो मंजर देखने लायक था। रूह कांप जाए किसी की भी, क्योंकि टायर जब जलता है, बड़ी बड़ी टायर की एक लाइन से दस या बारह दुकानें थी। दुकानों में आग लगने पे टायर का वो जो काला धुआं होता है, एक दो टायर हों तो चलो दस मिनट में, आधे घंटे में ख़त्म हो जाएगा। और वो काले काले धुएँ और एकदम बिल्कुल आसमान तक जो दूर से दिखाई देते हैं। फिर ये पता करना शुरू, खैर वो हुआ, उसके बाद तो लाठीचार्ज हुआ, उसका अच्छी तरह से बल प्रयोग किया। जब दोनों तरफ से फायरिंग भी शुरू हुई तो पुलिस को आत्मरक्षार्थ पुलिस ने भी हवा में फायरिंग शुरू की ताकि ये भीड़ अपनी अपनी जगह चली जाए। लेकिन भी यहाँ तो सिखों का और उनका टकराव रोका गया, लेकिन इस बीच में वो धुआँ देख के दूर दूर किसी ने अफवाह उड़ाई कि साहब इस मज़हब की दुकानें जल गईं और किसी ने उड़ाई कि उस मज़हब की दुकानें जल गईं। देखा किसी ने नहीं, धुआँ देख के ये अंदाज़ लगाया और भीतर आपस में झगड़ा शुरू हो गया, आपस में गोलीबारी शुरू हो गई। हालांकि ऐसा कभी कोई इतिहास सहारनपुर ज़िले का नहीं रहा है, लेकिन शुरू हो गई। और ऐसा लग रहा था कि अब सिचुएशन हम लोगों के कंट्रोल के बाहर हो रही है। वहीं पर कुतुब शेर थाने में पब्लिक एड्रेस सिस्टम लगा हुआ है, जिसको मोबाइल से अपने वायरलेस सेट से ऑपरेट किया जा सकता है। संध्या तिवारी मैडम ने उस समय पूछा कि क्या करना चाहिए। हमारे ख्याल से अब कर्फ्यू लगा देना चाहिए, वरना अगर शहर के दूसरे हिस्सों में ये झगड़ा फैल गया तो बहुत मुश्किल होगी और जान माल का बहुत नुकसान होगा। करीब आठ साढ़े आठ बजे के आसपास या नौ बजे के आसपास उसी पब्लिक एड्रेस सिस्टम से कर्फ्यू का ऐलान किया गया। जो भी वहाँ अधिकारी थे, पहले तो उनको भीड़ को वहाँ से हटा के पंद्रह बीस मिनट में अधिकारियों को ब्रीफ किया गया कि अपनी अपनी गाड़ियों से गली कूचों में शहर के दूसरे इलाकों में पहुँच जाएं और लोगों को अपने माइक से अनाउंस करके ये बताएं कि घरों के भीतर रहें, कर्फ्यू लग गया है। बल का प्रयोग करना पड़े तो करें, क्योंकि अगर अभी इसको एक घंटे में कर्फ्यू को आप इम्प्लीमेंट नहीं करा पाएंगे अच्छे से तो फिर ये घटनाएं बढ़ती जाएंगी। हुआ भी यही। इस बीच में सब जगह से आसपास से फोर्स आनी शुरू हो गई और धीरे धीरे करीब पंद्रह कंपनी फोर्स पहुंच गई, जिनमें से आठ कंपनी पैरामिलिट्री फोर्स थी और बाकी सब पीएसी थी। अगल बगल के ज़िलों से फोर्स भी रवाना हो गई और बारह बजे तक हम लोगों ने सब सिचुएशन को कंट्रोल कर लिया, लेकिन कर्फ्यू तीन चार थाना क्षेत्रों में लगाना पड़ा। रमज़ान का दिन, तीन चार दिन बाद ईद, ईद की नमाज़ उसी इलाके में होनी थी जहां ये झगड़ा हुआ था, यानी कुतुब शेर थाने के ठीक सामने थोड़ा आगे जाके बहुत पुरानी बहुत बड़ी ईदगाह है और दोनों कम्युनिटी एकदम आमने सामने थी, सिख और मुस्लिम्स। तो अब ये भी बहुत बड़ी समस्या थी कि अब इस ईद को कैसे कराया जाए।
अब घटना के पीछे जब थोड़ा सा शांति हुई, पैरामिलिट्री फोर्स आ गई, उनको स्ट्रेटजिक लोकेशंस पर लगा दिया गया, कर्फ्यू अच्छे से इम्पोज करा दिया गया, तो बैठ के ये पता करना शुरू किया गया कि आखिर ये हुआ कैसे, क्यों हुआ, अचानक हुआ, कोई बात ऐसी समझ में आई नहीं हम लोगों के कि जो झगड़े की जड़ हो। तो पता ये लगा कि जैसे ही कांवड़ ये सब निकल गए, ये किसी किसी ने ये अनाउंस कर दिया कि गुरुद्वारा के गुरुद्वारा का भी नाम नहीं लिया, उनका सब कुतुब शेर की मस्जिद को दूसरी कम्युनिटी ने गिरा दिया। ये सुन के कुछ लोग जो बहुत नज़दीक थे वो भागे और देखा कि कुतुब शेर की मस्जिद बिल्कुल सही सलामत है और वहाँ पर सुबह की जो नमाज़ होती है सहरी के बाद की, उसकी तैयारी हो रही थी। उन्होंने बताने की कोशिश भी की मोबाइल से कि नहीं, यहाँ तो बिल्कुल सही सलामत है। भीड़ वापस लौट गई। लेकिन लेकिन थोड़ी देर में फिर भीड़ वहाँ से चली और करीब तीन चार हज़ार नवयुवक वहाँ पर आ गए। और उनका नहीं साहब, इस मस्जिद की बात नहीं, एक मस्जिद वहाँ थी, उसको देखना है। लेकिन तब तक एसपी सिटी भी पहुँच गए थे, सारी फोर्स पहुँच गई थी। इतने लोग अगर एक साथ वहाँ पहुँच जाते तो दूसरे धार्मिक स्थल को नुकसान पहुँचा सकते थे। उनको वहीं रोका गया और जैसे जैसे ज़्यादा रोका जाने लगा वैसे वैसे ही ये भीड़ वायलेंट होने लगी। फिर ये तय हुआ कि दस लोगों को लेके हम दिखवा देंगे। जब वो दस लोग वहाँ से चले, थोड़ी दूर तक तो वो दस ही लोग गए, लेकिन उसके बाद फिर भीड़ टूट पड़ी और जब पुलिस ने उनको रोकना चाहा तो पथराव शुरू हो गया जब हम लोग वहाँ पहुँचे थे। खैर, सिचुएशन कंट्रोल हो गई। इसमें तुरंत ये कहा गया कि इसमें दो सीनियर ऑफिसर्स बाई एयर भेजे गए, एक सीनियर आईएएस अफसर और एक सीनियर आईपीएस अफसर, सिचुएशन को देखने के लिए या हम लोगों को असिस्ट करने के लिए। इसमें कुल एक सौ पैंसठ दुकानें या ठेले या इस्टेब्लिशमेंट जिनको कहते हैं, उनको आग लगा के नुकसान पहुंचाया गया। कुल बयालीस वाहनों को आग लगाई गई। इसमें कुल तीन डेथ हुई जो शहर के भीतर हुई, इसके आपसी झगड़े में हुई, लेकिन तीन व्यक्तियों की मृत्यु हुई और लगभग तिरालीस लोग वो इंजर्ड हुए, जो कुछ तो सहारनपुर में और कुछ को रेफ़र करा के मेरठ ले जाया गया, जहां उनका इलाज कराया गया। तो सिर्फ एक छोटी सी अफवाह जिसको किसी ने भी वेरीफाई करने की ज़रूरत नहीं समझी कि कौन सा स्ट्रक्चर गिरा है। एक वहाँ गुरुद्वारे के कैंपस में कोई छोटी सी जगह थी जिस पे कोई अदरवाइज़ डिस्ट्रीब्यूट नहीं था कि कोई अदरवाइज़ डिस्प्यूट नहीं था कि जिसको शहर वाले जानते हों कि साहब ये कोई रीज़न ऑफ डिस्प्यूट है। आसपास के लोग ज़रूर जानते थे क्योंकि ये एक ऐसी फैमिली की की जगह थी जो 47 में पाकिस्तान माइग्रेट हो गया था और अपनी पूरे ज़मीन की रजिस्ट्री गुरुद्वारा वालों को कर गया था। तो उसमें कुछ कोई छोटा मोटा स्ट्रक्चर ऐसा बना हुआ था जिसको मस्जिद की शक्ल में कहते हैं या मुसल्ला की कहते हैं कहीं कहीं, जो तमाम टर्म्स वहाँ सुनने में मिले हुए हुए। लेकिन वही एक उसके लिए कहना कि साहब वो ज़मींदोज़ कर दी गई, उसका नामो निशान मिट गया और आज ही की गई, जबकि मौके पे ऐसा लगता था कि बहुत ज़माने से ये वहाँ पर नहीं है। ऐसा बिल्कुल नहीं लगता था कि साहब ये अभी हाल में कभी ये है, चूँकि उस स्ट्रक्चर का कोई फ़ोटोग्राफ भी नहीं था। एक फ़ोटोग्राफ बाद में मिला हम लोगों को उस स्ट्रक्चर का, जो 40 साल पहले का था। अब उसमें कोई सिविल लिटिगेशन चलता रहा होगा और इस बीच में उन लोगों ने वहाँ पर कोई अपना यात्रियों को जो सिख यात्री आते हैं दूर से, उनको रुकने के लिए कोई स्थान किनारे बना रहे थे जिसको रोकना था। और ये अफवाह ऐसी चली ऐसी चली कि जब तक पूरा झगड़ा नहीं हो गया, बहुत नुकसान नहीं हो गया, किसी ने ये जानने की कोशिश नहीं की कि आखिर कौन सा स्ट्रक्चर था जो गिराया गया। किसी ने भी जानने की कोशिश नहीं की। और एक छोटी सी अफवाह ने बिल्कुल फ़िज़ा ख़राब कर दी पूरे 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 शहर की। इसमें तमाम अरेस्ट हुई, लोग जेल भेजे गए, एनएसए लगाया गया और फिर शहर तीन दिन बाद जिस दिन ईद की नमाज़ होनी थी उस दिन कर्फ्यू को हटाया गया, दोनों पक्षों को बिठाया गया, दोनों पक्ष आपस में बैठे और आपस में जो गिला शिकवा था वो दूर किया। और छः सात छः दिन बाद या पाँच ही दिन बाद ऐसा सामान्य हो गया पूरा माहौल जैसे कुछ हुआ ही नहीं था। लेकिन जिनका नुकसान हुआ, जिनकी आगजनी हुई, जिनकी जान गई, वो वो बहुत उस उसका बहुत बुरा हाल था। ये जिसने अफवाह फैलाई थी उसको भी अरेस्ट किया गया, उसे भी जेल भेजा गया। बहुत लंबे समय तक वो जेल रहा। बाकी उसके बाद जिन लोगों ने आगजनी की थी उनके विरुद्ध भी कार्रवाई की गई। कहने का आशय ये कि एक छोटी सी अफवाह, बहुत छोटी सी अफवाह, उसने एक ऐसे विवाद को जन्म दिया। हालांकि जो विवाद था वो भी अभी बताया गया है कि जुलाई 2020 में वो वो भी समाप्त हो गया। दोनों पक्षों ने बैठ के समझौता कर दिया। जिसका, जिस ज़मीन के बारे में कहा जा रहा था, बहुत छोटी सी ज़मीन थी, उसका कोई सेटलमेंट हो गया और वहाँ पर जिसको जो बनाना था वो बन भी गया। अब इसमें कोई विवाद शेष नहीं है, ऐसा बताया गया जो लोग वहाँ हमारे संपर्क में थे। लेकिन एक ज़रा सी अफवाह ने पूरे शहर की फ़िज़ा ख़राब कर दी। उसमें समझदार लोग भी थे, गैर समझदार लोग भी थे और किसी ने ये जानने की कोशिश नहीं की, या जिस किसी को जानकारी हो गई थी वो ये कन्विंस नहीं कर पाया कि साहब ये बात सही नहीं है, इसके लिए इतनी भीड़ इकट्ठा होने की ज़रूरत नहीं थी। आज के लिए बस इतना ही। कल सहारनपुर की एक और छोटी सी घटना का आपसे ज़िक्र करूँगा। सहारनपुर में बहुत ज़्यादा रहा नहीं, 9 जून 2014 से 28 जनवरी 2015 तक रहा और उस वहाँ से फिर मैं गोंडा ट्रांसफ़र होके आ गया था। ये दो तीन महीने जो शुरुआत के थे, एक महीना कांवड़ में निकल गया, उसके बाद दो तीन महीने इस स्थिति को सामान्य करने में निकल गया। तो इसलिए कुछ बहुत क्राइम की बहुत ज़्यादा वहाँ पर उस पर काम करने का मौका नहीं मिला। आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।